तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 11 में हमसे क्या पूछा गया है। When an object is placed 20 centimetre from a concave mirror a real image magnified 3 times is form. तो यहाँ पे क्या बोला गया है, एक ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे कॉनकेव मिरर से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है और वहाँ पे क्या बन रहा है, हमारा रियल इमेज बन रहा है और जिसका मैग्निफिकेशन यहाँ पे क्या है, 3 टाइम्स है। क्या है यहाँ पे मैग्निफिकेशन, 3 टाइम्स। पूछा क्या गया है यहाँ पे, फोकल लेंथ पूछा गया है और यहाँ पे क्या पूछा गया है बी पार्ट में, where must the object be placed to give a virtual image 3 times the height of the object. तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना पड़ेगा कि हमें यहाँ पे क्या मिले, वर्चुअल इमेज मिले 3 times the height of the object, कि यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट की थी उससे यहाँ पे 3 गुना जो हाइट है इमेज की मिले। तो इसको यहाँ पे करते हैं सॉल्व। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या क्या दे रखा है वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे रखी है जो कि यहाँ पे कितनी है, 20 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इसको हम यहाँ पे यू से डिनोट करते हैं। ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, माइनस का 20 सेंटीमीटर। नेगेटिव इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पे कॉनकेव मिरर है और जो ऑब्जेक्ट है वो हमारे यहाँ पे क्या है, left side of the mirror है। कभी भी जो हमारे यहाँ पे ऑब्जेक्ट अगर लेफ्ट साइड होगा तो हम उसको क्या करेंगे, नेगेटिव लेंगे और कॉनकेव मिरर में वो हमेशा नेगेटिव ही रहता है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं मैग्निफिकेशन की। तो मैग्निफिकेशन यहाँ पे क्या है हमारा 3 टाइम्स है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं m equal to minus three. Minus three हम यहाँ पे इसलिए लेंगे क्योंकि हमारे यहाँ पे क्या बन रहा है, रियल इमेज बन रहा है। क्या बन रहा है, रियल इमेज। तो रियल इमेज के लिए हम यहाँ पे क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे। तो कॉनकेव मिरर में हमारे यहाँ पे क्या बनता है, रियल इमेज बनता है, इसलिए हम यहाँ पे मैग्निफिकेशन को नेगेटिव का 3 लेंगे। यहाँ पे मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूले होते हैं, तो हम यहाँ पे दूसरा फॉर्मूला लेके चलते हैं। तो मैग्निफिकेशन को स्मॉल एम से डिनोट करते हैं और इसका यहाँ पे दूसरा फॉर्मूला यहाँ पे क्या था, माइनस का v अपॉन यू. We हमारा यहाँ पे इमेज डिस्टेंस है एंड you हमारा यहाँ पे क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। इससे हम यहाँ पे क्या करेंगे, इमेज डिस्टेंस को फाइंड आउट कर लेंगे। तो हम क्या करेंगे, मैग्निफिकेशन हमें माइनस थ्री दे रखा है और माइनस का we and you हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, माइनस का 20 जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस था। ये माइनस ये माइनस हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा एंड we equal to यहाँ पे क्या होगा, minus three multiply twenty, cross multiply हो जाएंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा माइनस का 60 सेंटीमीटर। कितना आ गया हमारा यहाँ पे, माइनस का 60 सेंटीमीटर। तो इमेज डिस्टेंस हमने यहाँ पे निकाल ली। अब हम यहाँ पे आसानी से फोकल लेंथ निकाल सकते हैं। तो फोकल लेंथ निकालने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या निकालना पड़ेगा, इमेज डिस्टेंस। तो जो हम यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करते हैं वो हमारा यहाँ पे क्या होता है, मिरर फॉर्मूला होता है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ मिरर फॉर्मूला। तो मिरर फॉर्मूला आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, एक्चुअली में होता क्या है, वो हमारा होता है one upon V plus one upon U equal to one upon F. तो वी हमारे यहाँ पे नेगेटिव में था तो हमारे यहाँ पे क्या होगा, माइनस का वन अपॉन सिक्सटी हो जाएगा एंड यहाँ पे नेगेटिव का यू होगा क्योंकि ये भी हमारा माइनस में ही था, तो माइनस का one upon twenty equal to one upon F. F हमारा यहाँ पे क्या है, फोकल लेंथ है। फोकल लेंथ को हम स्मॉल एफ से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा हमारे यहाँ पे सिक्सटी आ जाएगा एंड यहाँ पे माइनस का वन, ट्वेंटी थ्री जो सिक्सटी होता है तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस का three equal to one upon F. तो यहाँ पे आएगा हमारा माइनस का four upon sixty equal to one upon F. इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व कर ले तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर वन जा फोर एंड फोर वन जा फोर एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो यहाँ पे हमारा आ गया फिफ्टीन। तो एफ हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो ये तो हमारा यहाँ पे क्या निकल गया, फोकल लेंथ निकल गया।
तो मैंने यहाँ पे क्या करा, पहला वाला पार्ट यहाँ पे रफ कर दिया क्योंकि यहाँ पे सेकंड पार्ट के लिए जगह नहीं बचती। तो बी पार्ट में हमसे यहाँ पे ये पूछा गया कि हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखना है कि जो यहाँ पे हमें वर्चुअल इमेज मिले और ऑब्जेक्ट से यहाँ पे तीन गुना उसकी हाइट मिले। तो करते हैं यहाँ पे सॉल्व। और हमें जो यहाँ पे पहले फोकल लेंथ मिला था वो हमें यहाँ पे क्या मिला था, एफ इक्वल टू माइनस का फिफ्टीन सेंटीमीटर। कितना मिला था हमें focal length, F equal to minus का फिफ्टीन सेंटीमीटर। और जो मैग्निफिकेशन था वो हमारे यहाँ पे क्या था, माइनस का थ्री था। क्या था हमारा यहाँ पे, माइनस का थ्री। बट यहाँ पे हमारा क्या वर्चुअल इमेज है, इसलिए हम यहाँ पे क्या लेंगे, इसको पॉजिटिव का थ्री लेंगे। वर्चुअल इमेज के लिए हम जो मैग्निफिकेशन लेते हैं वो हमेशा पॉजिटिव का ही लेते हैं। तो फॉर्मूला यहाँ पे क्या था मैग्निफिकेशन का, एम इक्वल टू माइनस का वी अपॉन यू। वी हमारे यहाँ पे क्या है, इमेज डिस्टेंस, यू हमारे यहाँ पे क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और एम हमारे यहाँ पे क्या है, थ्री है, तो थ्री इक्वल टू माइनस का वी अपॉन यू। और जो हमारे यहाँ पे माइनस का वी है वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, three U, and V equal to यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का थ्री यू। तो हमें यहाँ पे करना क्या था, हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस निकालनी थी। हम यहाँ पे मिरर फॉर्मूला से निकाल सकते हैं, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ using mirror formula. Using mirror formula, mirror formula हमारे यहाँ पे क्या होता है, one upon V plus one upon U equal to one upon F. तो वी हमारे यहाँ पे क्या माइनस का थ्री यू, तो पूरा माइनस का हो जाएगा one upon three U plus one upon U. Focal length भी हमारे यहाँ पे नेगेटिव में था तो माइनस का वन अपॉन फिफ्टीन। यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, थ्री यू आएगा, एंड यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा यहाँ पे माइनस का वन एंड प्लस का थ्री इक्वल टू माइनस का one upon fifteen. Further solve करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, two upon three U equal to minus का वन अपॉन फिफ्टीन, और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री यू ऊपर चला जाएगा equal to fifteen multiply two. तो ये हमारा माइनस का three U equal to fifteen multiply two हो जाएगा, and U equal to fifteen multiply two upon minus का थ्री, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो यू इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, माइनस का टेन सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा, माइनस का टेन सेंटीमीटर। नेगेटिव इसलिए आएगा क्योंकि जो हमारा ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ पे क्या होगा, हमारा लेफ्ट साइड होगा। और आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हो जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो हमारे यहाँ पे क्या, फ्रंट ऑफ द मिरर। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऑब्जेक्ट हमारे यहाँ पे क्या होगा, फ्रंट ऑफ द मिरर होगा। तो होप आपको यहाँ पे बी पार्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।